नमस्कार, welcome to defence fundamentals. तो आज हम एक स्पेशल वीडियो करने वाले हैं जिसमें हम जानेंगे इंडियन आर्मी के इलीट Ghatak Commandos के बारे में। वीडियो के एंड तक हमारे साथ बने रहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इंडियन आर्मी के हर इन्फेंट्री बटालियन में एक घातक प्लाटून होती है। हर इन्फेंट्री बटालियन में से बेस्ट सोल्जर्स और ऑफिसर्स को शॉर्टलिस्ट करके उन्हें ट्रेंड किया जाता है और उन्हें एक अलग प्लाटून में रखा जाता है जिसे कहते हैं घातक प्लाटून। और घातक प्लाटून के सोल्जर्स को ही कहा जाता है Ghatak Commandos. घातक एक संस्कृत वर्ड है जिसका मतलब है किलर या लीथल। घातक प्लाटून को घातक नाम जनरल बिपिन चंद्रा जोशी सर द्वारा दिया गया था। घातक एक स्पेशलाइज्ड इलीट फोर्स है और Ghatak Commandos Indian Army के हर इन्फेंट्री बटालियन में मौजूद होते हैं। Ghatak Commandos को शॉक ट्रूप्स भी कहा जाता है, जो कि सडन अटैक्स करने में माहिर होते हैं। ये दुश्मन को चौंका देने वाली टुकड़ी की तरह काम करते हैं। अब बात करते हैं Ghatak Commandos के रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ के बारे में। Ghatak Commandos का रोल सिमिलर होता है यूनाइटेड स्टेट्स के स्काउट स्नाइपर प्लाटून की तरह, कमांडो प्लाटून जो है ब्रिटिश आर्मी की और रिपब्लिक ऑफ कोरिया आर्मी के कमांडो रेंजर रेजिमेंट्स की तरह। Ghatak Commandos हाईली ट्रेंड और स्पेशलाइज्ड होते हैं स्पेशल रिकॉनेसेंस मिशंस को परफॉर्म करने के लिए। एनिमी के artillery fields, airfields, air bases, tactical headquarters पे रेड करना, उन्हें सीज करना, टैक्टिकल मैन्यूवर्स के साथ साथ होस्टेज सिचुएशंस को हैंडल करना, काउंटर इंसर्जेंसी ऑपरेशंस और टैक्टिकल लेवल पे और भी अलग अलग ऑपरेशंस को हैंडल करना, ये सब Ghatak Commandos के रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ में आता है। इसके साथ ही Ghatak commandos mountain warfare, demolition, rock climbing, heliborne assault, close quarter battles में भी हाईली ट्रेंड और एक्सपर्ट होते हैं। अब बात करते हैं Ghatak Commandos के यूनिट कंपोजिशन के बारे में। अब अगर बात करें यूनिट के कंपोजिशन की तो घातक प्लाटून में यूजुअली 20 सोल्जर्स होते हैं, जिसमें कैप्टन कमांडिंग ऑफिसर, 2 non commissioned officer, designated marksman sniper, light machine gunners, radio operator, medic और बाकी के बचे सोल्जर्स असॉल्ट ट्रूपर्स होते हैं। Ghatak Commandos highly specialised weapons के साथ इक्विप्ड होते हैं, जैसे Israeli made Tavor TAR 21 rifle, Kalashnikov AK-47 के डिफरेंट वर्जन्स, स्नाइपर रोल्स के लिए Russian made Dragunov sniper rifle, Heckler and Koch MSG 90 designated marksman rifle.
अलग अलग मिशंस के अकॉर्डिंग ही डिफरेंट वेपन्स और इक्विपमेंट्स Ghatak Commandos कैरी करते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें, 2016 की सर्जिकल स्ट्राइक्स में भी इंडियन आर्मी के पैरा एसएफ कमांडोज के साथ Ghatak Commandos भी मिशन ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करने के लिए डिप्लॉयड थे। Ghatak Commandos अनआर्म्ड कॉम्बैट में हाईली स्किल्ड होते हैं और ज़्यादातर लोग Ghatak Commandos को अनआर्म्ड फाइट्स के लिए ही जानते हैं, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। Ghatak Commandos अनआर्म्ड कॉम्बैट में हाईली ट्रेंड और हाईली स्किल्ड तो होते ही हैं, लेकिन इसके साथ मॉडर्न वेपन्स को यूज़ करना, mountain warfare, rock climbing, demolition में भी एक्सपर्ट होते हैं, जैसा कि पहले हम आपको बता चुके हैं। Ghatak Commandos के अनआर्म्ड कॉम्बैट में हाईली स्किल्ड होने की वजह से ही Ghatak Commandos को जून 2020 में गलवान में LAC stand of के टाइम पे डिप्लॉय किया गया था। और फिर आप सबने गोलगप्पे वाली वीडियोस तो देखी ही होगी, कैसे चाइनीस आर्मी को इंडियन आर्मी ने दौड़ा दौड़ा के गोलगप्पे खिलाए थे। लेकिन इसी के साथ एक बात आपको ध्यान में रखनी होगी कि Ghatak Commandos पैरा एसएफ, नेवी के मार्कोस या एयरफोर्स के गरुड़ कमांडोज की तरह स्पेशल फोर्स नहीं है। अब इंडियन आर्मी की मॉडर्नाइजेशन के तहत Ghatak Commandos को एडवांस वेपन्स के साथ इक्विप किया जा रहा है और Ghatak Commandos मॉडर्न वेपन्स के साथ इक्विप होने के बाद और भी घातक हो जाएंगे। I hope information clear होगी। ऐसे ही और अन्य वीडियोस के लिए लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। और कमेंट सेक्शन में हमें बताएं आपको हमारी वीडियो कैसी लगी। जय हिंद, वंदे मातरम।